नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam classes. देखिए आज है 9 मई 2022 और आज के दिन आपका रेलवे NTPC CBT 2 का एग्जाम संपन्न हो चुका है। तो आपने जो प्रश्न हमारे पास भेजे हैं उसी के बेसिस पर आपको सारे सबसे सही उत्तर बताने जा रहे हैं। हम आपको प्रथम शिफ्ट का पेपर करा रहे हैं। तो प्रथम शिफ्ट में पूछा गया था आर्टिकल दो सौ उनतालीस में किसके बारे में उल्लेख किया गया है। तो आर्टिकल दो सौ उनतालीस केंद्र शासित प्रदेशों का जो प्रशासन है वो राष्ट्रपति के द्वारा होगा। यदि राष्ट्रपति उचित समझे तो बगल के किसी राज्य के राज्यपाल को इसके प्रशासन का दायित्व सौंप सकता है या एक प्रशासक की नियुक्ति करता है। जैसे कि आपको मालूम है कि भारत में 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो ये आठों केंद्र शासित प्रदेश में या तो राष्ट्रपति प्रशासक नियुक्त करता है या उपराज्यपाल की नियुक्ति करता है, या फिर अगर कहीं पर उपराज्यपाल नहीं है तो उसके बगल वाले राज्य के राज्यपाल को इसका दायित्व को सौंप सकता है। तो आर्टिकल दो सौ उनतालीस जो है वो राष्ट्रपति के प्रशासन के बारे में उल्लेख करता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए हो तो नीचे आपको लाल रंग की सब्सक्राइब की बटन दिखेगी, उसे दबाकर लाल से काले कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो है वो आपके पास सबसे पहले पहुंच सकें। देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया था आईपीसीसी का फुल फॉर्म आपसे पूछा गया था, तो इसका सही उत्तर था intergovernmental panel on climate change. ये इसका फुल फॉर्म होता है। ये क्या है? एक संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक पैनल है जो जलवायु में बदलाव और ग्रीन हाउस गैसों का अध्ययन करता है। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1988 में हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड के जिनेवा में आईपीसीसी का मुख्यालय है। ये क्वेश्चन आपके सारे जो बताने जा रहा हूं ये प्रथम शिफ्ट के question paper में पूछे गए थे। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था महमूद खिलजी को हरा करके विजय स्तंभ किसने बनवाया था? तो ये सीधा सा क्वेश्चन पूछ सकता था, विजय स्तंभ किसने बनाया? तो विजय स्तंभ को राणा कुंभा ने बनाया था। कब बनवाया था? 1448 ईस्वी में बनाया था। ये कहाँ पर पड़ता है? चित्तौड़ में पड़ता है। ठीक है, सारी आपको प्रश्नों के उत्तर जो है विस्तृत देने का प्रयास कर रहे हैं ताकि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इस प्रश्न जो है इंपॉर्टेंट रहे। अल्लाह रखा खां कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। अगर आप प्रथम शिफ्ट का पेपर देकर आए होंगे तो वहां पर आपको ये सारे क्वेश्चन देखने को मिले होंगे। तो ये तबला वादक थे जिनकी मृत्यु 2000 में हो गई थी। अल्लाह रखा खां के जो पुत्र हैं वो जाकिर हुसैन हैं, जो कि तबला ये भी बजाते हैं जाकिर हुसैन। तो ऑप्शन ऑप्शन की बात है, कहाँ पर आपसे क्या चीज़ें पूछी जा रही हैं। अगला देखिए क्वेश्चन पूछा गया था, भारत का पहला अनाज एटीएम या फिर ग्रेन एटीएम कहाँ पर शुरू किया गया है?
ये क्वेश्चन सारे आपके रेलवे एनटीपीसी टू के एग्जाम में पूछे गए थे। तो हरियाणा के गुरुग्राम में पहला अनाज एटीएम स्टार्ट किया गया गया था, जिसके द्वारा आप एटीएम के थ्रू जो है वो अनाज को ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, परमाणु क्रमांक तीस किस तत्व का है? ये साइंस से क्वेश्चन पूछा गया था। तो परमाणु क्रमांक तीस जो होता है वो जिंक का होता है, ठीक है। जिंक किस श्रेणी में आता है? डी ब्लॉक में आता है। अगर इसके द्रव्यमान संख्या की बात करेंगे तो पैंसठ इसकी द्रव्यमान संख्या होती है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, बोडो भाषा किस राज्य में बोली जाती है? बोडो, बोडो देखिए असम की एक जनजाति भी है। इस जनजाति के द्वारा ही असम में बोडो भाषा बोली जाती है। असम की राजधानी क्या है? दिसपुर इसकी राजधानी है। अगर सीएम पूछता आपसे, हेमंत विश्वा शर्मा जो हैं वो असम के सीएम हैं। बोडो जो है एक तिब्बती वर्मा भाषा है जो कि असम में भी बोली जाती है। आपसे पूछा गया था सिक्सटी नाइनवीं ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? ग्रैंड मास्टर जो बनते हैं वो शतरंज बनते हैं। आपसे सिक्सटी नाइन पूछा गया था जो कि अगस्त 2021 में हर्षित राजा जो पुणे के हैं वे ग्रैंड ग्रैंड मास्टर बने थे। अभी तो देखिए इसके बाद सत्तर, इकहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर ये सभी ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं। आपसे सिक्सटी नाइन नंबर खास करके पूछा था, ठीक है। तो अगस्त 2021 की आपसे करंट अफेयर पूछा था। इसके बाद सत्तर नंबर पर देखिए कौन बने हैं? राजा ऋत्विक बने हैं ग्रैंड मास्टर। ये सारे अगस्त के बाद ही ग्रैंड मास्टर बने हैं। इकहत्तर नंबर पर संकल्प गुप्ता बने हैं, बहत्तर नंबर पर मित्राभ गुआ बने हैं, तिहत्तर नंबर पर भरत सुब्रमण्यम बने। तो सारे आपको ग्रैंड मास्टर के नंबर याद करके चलने हैं। नाम से आप कंफ्यूज जाएंगे। ऑप्शन में अगर आपको हर्षित राजा दिख जाए तो सही कर दीजिएगा, ठीक है। आपसे नंबर वाइज पूछा था, ये सारे मैंने आपके लिए लिख दिए हैं आने वाले एग्जाम के लिए, ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए आपसे पूछा गया था किस पैरा ओलंपिक खिलाड़ी ने टोक्यो पैरा ओलंपिक में दो मेडल प्राप्त किए हैं। अगर आपने हमारी 200 प्रश्न की करंट अफेयर पढ़ी होगी, अगर रात में ही कल पढ़ी होगी तो ये सारे प्रश्न आपको करंट अफेयर के उसमें देखने को मिल जाएंगे। हमने आपको बताया था अवनी लेखरा जो हैं वो जयपुर राजस्थान की हैं, जिन्होंने पैरा ओलंपिक जो टोक्यो को हुआ था उसमें दो मेडल प्राप्त किए हैं। पहला 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड मेडल प्राप्त किया है, दूसरा 50 मीटर एयर राइफल में कांस्य पदक प्राप्त किया है। तो दो मेडल प्राप्त किए हैं। इन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2021 भी मिला है, याद रखेंगे। और हमने आपको करंट अफेयर में पढ़ाया था कि पैरा ओलंपिक सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण पुरस्कार भी किसे मिला है? अवनी लेखरा को मिला है। ये सभी क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। इसके बाद देखिए आपसे पूछा गया था नील नदी का वरदान किसे कहा जाता है?
ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था। तो नील नदी का वरदान मिस्र देश को कहा जाता है, क्योंकि मिस्र देश जो है वो नील नदी के किनारे काफ़ी विस्तृत हुआ है और जो भी इसकी उपजाऊ जमीन है, इसका उपजाऊ देश है, वो नील नदी कारण ही है। ये कहाँ पर पड़ता है? अफ्रीका देश में पड़ता है। भीमराव अंबेडकर को प्रारूप समिति का अध्यक्ष किस दिन बनाया गया था? ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। तो कब बनाया गया था? 29 अगस्त 1947 को बनाया गया था। ये डेट आपसे पूछी गई थी एग्जाम में। ड्राफ्टिंग कमेटी इंग्लिश में कहते हैं। ये प्रारूप कब बन, बन करके तैयार होकर के संविधान सभा को भीमराव अंबेडकर ने कब दिया था? 21 फरवरी 1948 को प्रारूप बना करके सौंप दिया था। इस समिति में आपसे पूछे जाते कितने सदस्य थे? पहले भी एग्जाम में पूछा गया है कि प्रारूप समिति में कितने अध्यक्ष थे, तो सात, मतलब भीमराव अंबेडकर को मिलाकर के इस समिति में सात अध्यक्ष, मतलब सात लोग थे, जिसमें से भीमराव अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, भारत का पहला जियो पार्क कहां पर बनेगा? जियो पार्क बनेगा मध्य प्रदेश के जबलपुर में बनेगा। इसमें क्या होगा देखिए, जियो पार्क में जो भूगर्भ शास्त्र की धरोहर हैं, जो हमारे पहले विलुप्त हो चुकी धरोहर हैं, उनको सजा सजो करके किसी न किसी प्रकार से रखा जाएगा। तो ये जियो पार्क जो बनेगा जबलपुर में बनेगा। भारत का, भारत में माजुली द्वीप जो है वो किस नदी पर है? ये क्वेश्चन आज आपके एग्जाम में पूछा गया था। तो ब्रह्मपुत्र नदी पर है। ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ पर है? मतलब कि माजुली द्वीप कहाँ पर है? असम में है ब्रह्मपुत्र नदी पर। दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, मतलब आपको तो ये मालूम है कि द्वीप जो होते हैं वो ज़्यादातर समुद्र में पाए जाते हैं, लेकिन ये नदी पर बसा सबसे बड़ा द्वीप जो है वो माजुली द्वीप है। किस संवैधानिक कर्मी पर आरटीआई लागू नहीं होता है? मतलब किस संवैधानिक आयोग पर आरटीआई लागू नहीं होता है? ठीक है, आरटीआई महान्यायवादी पर लागू नहीं होता है, ये आपके ऑप्शन में थे। आर्टिकल 76 में भारत के महान्यायवादी पर चर्चा की गई है। तो आरटीआई जो है किसी न्याय संबंधी कार्य के लिए आप नहीं मांग सकते हैं, या फिर खुफिया एजेंसी के कार्य पर आप आरटीआई नहीं मांग सकते हैं। तो आरटीआई किस संवैधानिक निकाय पर लागू नहीं होता है? भारत का महान्यायवादी, ये आपके ऑप्शन में था। मौलिक कर्तव्य भारतीय संविधान में कब जोड़ा गया? ये क्वेश्चन आज आपके एग्जाम में पूछा गया था। तो 1976 में जोड़ा गया, बयालीसवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर जोड़ा गया था। इसे कहां पर रखा गया? भाग चार के काम में रखा गया, आर्टिकल इक्यावन के काम में रखा गया। कुल कितने हैं? जब जोड़ा गया था तब दस थे, अभी एक और बढ़ा दिया गया तो टोटल ग्यारह हो चुके हैं। इसे हमने किसके संविधान से लिया? तो रूस के संविधान से लिया है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए थे। हेलीकॉप्टर सेवा प्रदाता पवन हंस जो कंपनी है, इसका अधिग्रहण किसने कर लिया है?
तो सरकार ने अपनी जो भी हिस्सेदारी थी इक्यावन परसेंट वो पवन हंस की बेच करके स्टार नाइन मोबिलिटी को दे दिया है। तो अब हेलीकॉप्टर जो सेवा पवन हंस है स्टार नाइन मोबिलिटी की कंपनी की हो गई है। आपसे पूछा गया था दोराहा का युद्ध कब हुआ था? दोराहा या फिर इसे देवरा का युद्ध भी कहते हैं, जैसा कि आपके एग्जाम में पूछा गया था दोराहा, ठीक है। तो किसके किसके बीच में हुआ था? यह महमूद लोदी और हुमायूं के मध्य में हुआ था, जिसमें हुमायूं विजयी हुआ था। हुमायूं के द्वारा और भी युद्ध लड़े गए थे जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, जैसे कि चौसा का युद्ध पंद्रह में हुआ, बिलग्राम का युद्ध 1540 में हुआ जिसमें हुमायूं हार गया था, फिर इसकी सत्ता चली गई, फिर सरहिंद का युद्ध 1555 में जीत करके हुमायूं ने अपनी सत्ता को फिर से वापस किया। तो सारे युद्ध आपको याद करके चलना है। देवरा 1532, चौसा पंद्रह बिलग्राम या फिर कन्नौज का युद्ध कहते हैं 1540, सरहिंद 1555। इसके बाद आपसे पूछा गया था चिहू चिहुआ हुआन रेगिस्तान कहाँ पर है? ये मैक्सिको में पड़ता है। मैक्सिको किसका पार्ट है? यूएसए का पार्ट है, मतलब अमेरिका के अगर आप संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का नीचे का भाग देखेंगे वहां पर मैक्सिको देश पड़ता है। तो वहां पर चिहुआ हुआन एक रेगिस्तान है, ये आपसे पूछा गया था। प्लासिक युद्ध, आपने कहा प्लासिक युद्ध कब हुआ था, ये भी क्वेश्चन आया था। तो प्लासिक युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। और बक्सर के युद्ध अगर आपसे पूछेगा तो सत्रह में बक्सर के युद्ध हुआ था। ये सारी डेटें आपको याद करके चलनी है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि चंपारण सत्याग्रह कब प्रारंभ हुआ था? तो चंपारण 1917 में बिहार में हुआ था। गांधी जी ने पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग जो है वो चंपारण सत्याग्रह में ही किया था। तो ये सेकंड शिफ्ट का पेपर है, इसके पहले वीडियो में हमने आपको फर्स्ट शिफ्ट का पेपर कराया है, उसे भी आप लोग जा करके देख लीजिएगा। देखिए आज के पेपर में पूछा गया था 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य में अनुसूचित जाति के निवासी निवास नहीं करते हैं? तो आपके ऑप्शन में नागालैंड रहा होगा, तो नागालैंड इसका सही उत्तर होगा। वैसे 2011 की जनगणना के अनुसार नागालैंड एवं अरुणाचल प्रदेश में एससी निवास नहीं करते हैं, अनुसूचित जाति निवास नहीं करती है। तो नागालैंड ऑप्शन में था, तो नागालैंड को सही करिएगा। अरुणाचल प्रदेश मुझे लगता है ऑप्शन में नहीं था। 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा और पंजाब में एसटी मतलब कि अनुसूचित जनजाति निवास नहीं करती है। ये आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा, इसको भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। देखिए अगले क्वेश्चन में पूछा गया था ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है?
तो ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में सांगपो नाम से जाना जाता है। ये आपके ऑप्शन में था, सांगपो नदी के नाम से ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में जाना जाता है। जब तिब्बत से अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तब उसे दिहांग नाम से जाना जाता है। अरुणाचल प्रदेश से जब असम में आती है तो असम में इसे ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है। जब भारत छोड़ करके बांग्लादेश पहुंच जाती है तब इसे जमुना नाम से जाना जाता है। तो ये सारे प्रश्न आपको आने वाले एग्जाम के लिए तैयार करके चलने होंगे। अगला देखिए क्वेश्चन पूछा गया था, वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, तो नंबर भी आपको याद रखना है, अड़तालीसवें हैं, एन वी रमणा नाम है, ठीक है। ऑप्शन में आपके एन वी एन वी रमणा था, जो कि वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है वो किस सदी में बना था? देखिए क्वेश्चन को घुमा करके पूछा जा रहा है, इसलिए जब तक आप डिटेल में क्वेश्चन को नहीं पढ़ेंगे आप सही नहीं कर पाएंगे। तो तेरहवीं सदी में बना था, अगर एग्जैक्ट सन की बात करेंगे तो 1250 ईस्वी को बना था। तो 1250 के अगर 1200 के पहले होता तो 12वीं शताब्दी, 1200 के और 1300 के बीच में है तो 13वीं शताब्दी कहेंगे। 13वीं शताब्दी इसका सही उत्तर था। कहाँ पर है ये? उड़ीसा में या फिर पुरी में कह सकते हैं। किसने बनवाया था? गंग वंश के राजा नरसिंह देव प्रथम ने बनवाया था। 13वीं सदी में कोणार्क का सूर्य मंदिर बना था। आपसे पूछा गया था आर्टिकल 182 में किसका उल्लेख है? आर्टिकल 182 आपके एग्जाम में पूछा गया था। तो विधान परिषद वाले प्रत्येक राज्य की विधान परिषद यथाशीघ्र अपने दो सदस्यों को अपना सभापति एवं उपसभापति चुनेगी। जैसे कि आप जानते हैं कितने राज्यों में विधान परिषद है? छह राज्यों में विधान परिषद है। उत्तर प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र महाराष्ट्र इन छह राज्यों में विधान परिषद है। तो जब भी विधान परिषद का गठन होगा तो आर्टिकल 182 में कहा गया है कि विधान परिषद एक तो अपना सभापति चुनेगी, एक उपसभापति उन्हीं सदस्यों में से चुनेगी। तो ये देखिए अगले क्वेश्चन में पूछा गया था, केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा बंगाल में कौन सा महोत्सव मनाया गया? केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा बंगाल में कौन सा महोत्सव मनाया गया? तो संस्कृति मंत्रालय के द्वारा राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव ही मनाया गया। जैसे कि मंत्रालय का नाम है उसी प्रकार से ही राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव बंगाल में मनाया गया केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, अनुच्छेद तीन सौ बावन किससे संबंधित है? आर्टिकल तीन सौ बावन किससे संबंधित है? तो आर्टिकल तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल है, राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन में है और वित्तीय आपातकाल 360 में है। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था, आर्टिकल तीन सौ बावन, दो आर्टिकल आए थे, एक एक सौ बयासी, एक तीन सौ बावन। तो देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एम एस सुब्बालक्ष्मी किस राज्य से संबंधित थी?
तो आपके ऑप्शन में राज्य दिए रहे होंगे। तो तमिलनाडु राज्य से संबंधित थी, मदुरई में जन्म हुआ था तो तमिलनाडु के अंदर ही मदुरई पड़ता है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत रत्न जीतने वाली प्रथम संगीतकार थी। संगीत के क्षेत्र में अगर किसी को पहला भारत रत्न मिला तो किसे मिला था? उन्नीस सौ अट्ठानवे में एम एस सुब्बालक्ष्मी को मिला था। इसलिए क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता 4 मार्च 1931 को हुआ था। इसी के कारण गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कर दिया था। गांधी जी और इरविन के बीच में गांधी इरविन समझौता हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, BBC Indian sports women of the year 2021 किसे मिला है? अगर बीबीसी इंडियन की बात करेंगे तो आपसे पूछा गया है तो मीराबाई चानू इसका सही उत्तर था, भारत तोलन ने मिला है। सिल्वर मेडल इन्होंने जीता था टोक्यो ओलंपिक में, ठीक है, इसलिए BBC Indian sport women of the year 2021 मिला है। मैंने आपको current affairs में बताया था BBC sport women of the year अगर वर्ल्ड की बात करें तो एमा राना, एमा राधा कानू को मिला है। ये मैंने आपको current affairs में कराया हुआ क्वेश्चन था। अगला देखिए क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, अष्टाध्यायी पुस्तक के लेखक आपके एग्जाम में आए थे, तो अष्टाध्यायी पुस्तक के लेखक जो हैं वो पढ़नी है, ठीक है, आप सभी को मालूम है, कई बार से आप पढ़ रहे हैं इसे। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, नेपाल से कौन सी नदी निकलती है? ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। तो नेपाल से गंडक नदी निकलती है। नेपाल में इसे शालिग्राम कहते हैं और जब ये मैदानी भाग में आती है तब इसे नारायणी नदी भी कहते हैं। जो शालिग्राम के गोले गोले काले काले पत्थर हैं जिनकी पूजा होती है वो इसी गंडक नदी से पाए जाते हैं। तो नेपाल से निकलने वाली मेरे हिसाब से गंडक नदी आपके ऑप्शन में रहा होगा, तो ये सही उत्तर होगा। इसके देखिए, इसके बाद देखिए पूछा गया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लखनऊ से किस भारतीय नायक ने नेतृत्व किया था? ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से। तो इसका सही ऑप्शन होगा बेगम हजरत महल। 4 जून अठारह सौ सत्तावन में नेतृत्व किया गया था। पहले देखिए ब्रिटिश नायक थे हेनरी लॉरेंस, जिनको, जिनकी मृत्यु हो गई थी, इन्हें मार दिया गया था। फिर इसके बाद ब्रिटिश जो नायक थे वो कैंपबेल थे, ठीक है। लेकिन भारतीय नायक की बात करेंगे तो बेगम हजरत महल, जो कि आपके ऑप्शन में रहा होगा। अगला देखिए क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था, भारतीय संविधान में संसदीय प्रणाली किस देश से या फिर किस देश के संविधान से ली गई है? तो संसदीय प्रणाली को हमने ब्रिटेन से धारण किया है। तो इसका सही ऑप्शन कौन सा होगा? जहां पर भी ब्रिटेन लिखा होगा वो इसका सही ऑप्शन होगा।
अगला देखिए क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया था, काली मिट्टी कहाँ पर पाई जाती है? तो ऑप्शन में आपके पठार जैसे कुछ दिया रहा होगा, तो दक्कन का पठार आपके ऑप्शन में रहा होगा, तो दक्कन का पठार जो है इसका सही ऑप्शन होगा। दक्कन की पठार, पठार या फिर मिट्टी की बात करेंगे तो महाराष्ट्र एवं गुजरात में काली मिट्टी पाई जाती है, जो कि कपास के, कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी होती है। इसे रेंगुर मिट्टी भी कहते हैं। टिटनीफेरस मैग्नेटाइट के कारण काली मिट्टी का रंग जो होता है वो काला होता है। ये सभी बातें मैंने आपको जीएस वाले सारे वीडियो में बताई हुई हैं। इसके बाद देखिए ये current affairs क्वेश्चन जो हमने कराया था आपको, इसरो एवं नासा ने मिलकर के कौन सा उपग्रह बनाया है? तो इसरो देखिए भारत का अंतरिक्ष कार्यक्रम जो संभालता है इसरो संभालता है, और नासा जो अमेरिका का है वो नासा का अंतरिक्ष कार्यक्रम संभालता है। तो इसरो और नासा ने मिलकर के निसार बनाया है। निसार, इसे इंग्लिश में इस प्रकार से लिखते हैं जैसा नीचे लिखा हुआ है, एन I S A R, जिसका फुल फॉर्म इस प्रकार से है। एन से देखिए नासा हो गया, आई से इसरो हो गया, तो एन आई नासा इसरो। इसके बाद synthetic aperture radar, S A R, S ये है, ए ये है, आर ये है, तो ये फुल फॉर्म है जिसे शॉर्टकट में हिंदी में निसार कहते हैं। तो ये, ये सभी प्रश्न आप लोगों ने हमारे पास भेजे थे। ये सभी जो मैंने आपको प्रश्न कराए हैं सेकेंड शिफ्ट के पेपर के आपके क्वेश्चन हैं, ठीक है। जो भी क्वेश्चन अगर आपको और भी याद आते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर भेज सकते हैं, या फिर आप हमें व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है सत्तासी पंचानवे चौंतीस तेरह बासठ। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, सत्तासी पंचानवे चौंतीस तेरह बासठ। ये हमने आपको सेकेंड शिफ्ट का जो आपका पेपर शाम की शिफ्ट में संपन्न हुआ उसके सभी क्वेश्चन कराए हैं। अगर आपको और भी याद आते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं आपको दोनों की पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर भेज दूंगा। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप लोग ले लीजिएगा। इसकी पहले शिफ्ट की भी हमने वीडियो बनाई है, उसको भी देख लीजिएगा। सेकेंड शिफ्ट की बनाई है, उसको भी देख लीजिएगा। सेकेंड शिफ्ट वाले कह रहे थे कि उनका पेपर ज़्यादा हार्ड आया है क्योंकि उसमें क्वेश्चन उनको समझ में नहीं आ रहे थे, ठीक है। ये अलग-अलग लोगों का मत है। पहले शिफ्ट वाले तो नॉर्मल कह रहे हैं, लेकिन सेकेंड शिफ्ट वाले कुछ लोग जो हैं वो थोड़ा हार्ड पेपर कह रहे हैं। अब आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपके हिसाब से पेपर कैसा था, ठीक है। आप लोग पेपर देकर आए हैं, जिनका पेपर होने वाला है उनके लिए सारे क्वेश्चन मैंने विस्तार से बताए हैं। दोनों वीडियो को देख लीजिएगा। कुछ प्रश्न आए तो आप लोग व्हाट्सएप में भेज सकते हैं। किसी प्रश्न में डाउट होता है कि सर ऐसे नहीं ऐसे प्रश्न आया था, तो उसे आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।